जब रिस्ता नया होता है तो लोग बात करने का बहाना डूनते हैं पर जब वही रिस्ता पुराना हो जाता है तो लोग दूर होने के बहाने डूनने लग जाते हैं साप घर पर आ जाए तो लोग डंडी से मारते हैं और शिबलिंग पर दिखाई दे तो हाँ जोडते हैं दूद पिलाते हैं लोग सम्मान आपका नहीं आपके इस्थान और इस्थिति का करते हैं मीठा जूट बोलने से अच्छा है करवा सच बोल जाए इससे आपको सचे दुश्मन जरू मिलेंगे लेकिन जूटे दोस्त नहीं पेड कभी डाली काटने से नहीं सुकता पेड हमेशा जड़ काटने से सुकता है वैसे ही इनसान अपने करम से और अपनी छोटी सोच और गलत भैवार से हारता है कुए में उतरने वाली बाल्टी यदि जुकती है तो वे भरकर भार निकलती है जिन्दीगी का भी यही गड़ित है जो जुकता है वो पुराप्त करता है साप के दात में, बिच्छू के डंक में और इनसान के मन में कितना जहर बड़ा है ये बता पाना बहुत मुश्किल है बुरा वक्त, बुरा वक्त सबसे बड़ा जादूबर है क्योंकि ये एक ही पल में सारे चाहने वालों के चहरे से नकाब हटा देता है तमिज़दार होने का नुकसान ये भी है कि हजारों बाते दिल के अंदर ही रह जाती है मरने वालों को रोने वाले हजार मिल जाएंगे मंगर जो जिन्दा है उसे समझने वाला एक भी नहीं मिलेगा जो गिरते हुए को थम ले वही सच्चा इनसान है जो तुफानों का मूँ मोड़ दे वही सच्चा जावाज है इस जहां में दर्द तो हर किसी को है लेकिन जो दर्द को बाट सके वही सच्चा हमदर्द है अब हो गया है आदमी दुकान की तरह अब हो गया है आदमी दुकान की तरह दिखता है जहां प्यार भी समान की तरह पहचान भी है मुश्किल मुखुतों की दोर में दिखता है भेडिया भी इनसान की तरह अपनी पीट से निकले खंजरों को जब गिना मैंने ठीक उतने ही निकले जितनों को गले लगाया था मैंने जिसके भागे में जो लिखा है उसे वही मिलेगा और परेशान होने से कुछ अफिरिक्त प्राप्त नहीं होने वाला सरवोच सत्ता इश्वर के ही हाथ में है अंता यदि वे आपसे नराज है तो दुनिया की कोई ताकत आपकी मदद नहीं कर सकती पैर की मोच और छोटी सोच हमें आगे बढ़ने नहीं देती तूटी कलम और औरों से जलन खुद का भागे लिखने नहीं देती काम का आलस और पैसो का लालच हमें मान बनने नहीं देता अपना मजब उचा और गैरों का ओचा ये सोच हमें इंसान बनने नहीं देती पानी से तस्वीर कहां बनती है खाबों से तकदीर कहां बनती है किसी भी रिष्टे को सच्चे दिल से निभाओ ये जिन्दगी फिर बापस कहा मिलती है मीठी जुवान रख ना अभी मान रख दिल भी अच्छा रख अच्छा इमान रख तेरे आसुओं की लो कीमत लगाएंगे इसलिए कहता हूँ चेहरे पे मुस्तान रख अपनी जिन्दगी में किसी इंसान को अपनी आदत ना बनाना क्योंकि जब वो बदलता है तो उससे ज़्यादा खुद पर गुस्ता आता है कहते हैं मुस्कान अनमोल होती है सिर्फ दस रुपे में बिकती है बाबू जब पेट के अंदर भूक रोती है मंदिर में पूजा करे घर में करे कलेश बापू तो बोजा लगे पत्थर लगे गणेश बचे कहा अब शेश है दया धरम इमान पत्थर के भगवान है पत्थर दिल इंसान पत्थर के भगवान को लगते चपन भोग मर जाते पुटपात पर भूखे प्यासे लोग फैला है पाखंड का अंदकार सब और पापी करते जागरण मचा मचा के शोर पहन मुखोता धरम का करते दिन बर पाप भंडारे करते फिरे घर में भूखा बाप दोस्तों वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में जुरू बताएगा और वीडियो को लाइक करके शेर करके सब्सक्राइब करके आप मेरा और मनोबल बढ़ा सकते हैं ताकि ऐसी वीडियो में लाता रहूं और दोस्तों आप पीस लाइट चेंज को इंस्टाग्राम में भी फोलो कर सकते हैं